Capital smart city में बनने वाले Linear Park जो कि सेक्टर ए और सेक्टर के को डिवाइड करता है। राइट now मैं सेक्टर के वाली रोड पे मौजूद हूँ। ये आपको सेक्टर के की जो पार्क रोड है उस पर जो तीन घर बने हैं, एक घर मुकम्मल हो गया है और दो घर जिनके ग्रे स्ट्रक्चर हैं वो आपको फिजिकल स्ट्रक्चर नज़र आ रहा है। इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि इनके साथ जो ग्राउंड्स बने हैं, ये जो पहला ग्राउंड आपको नज़र आ रहा है ये है फुटबॉल का ग्राउंड। ये क्योंकि आपको गोल पोस्ट नज़र आ रही है पड़ी हुई इस तरफ, और इसकी प्रॉपर उन्होंने साइड पे सॉफ्ट फेंसिंग करके, यानी कि जो जाली के साथ फेंसिंग करते हैं वो करके बच्चों को खेलने की जगह बनाई है। और साथ ये जो शाम को पेरेंट्स के साथ बच्चे आएंगे खेलने के लिए, तो ये उनके पेरेंट्स के सिटिंग के लिए ये स्टेज भी बनाई गई हैं यहाँ पे बैठने के लिए। ये छोटा फुटबॉल ग्राउंड है। अब इससे अगला जो ग्राउंड बना है वो इससे भी ज़्यादा खूबसूरत है, मतलब उसके तो पेंट्स भी हो गए हैं, वो दिखाता हूँ आपको। ये बच्चों और बड़ों दोनों के लिए हैं। खैर ये है बैडमिंटन कोर्ट, और बैडमिंटन कोर्ट जो है वो बेसिकली इसी सेक्टर ए और सेक्टर के को डिवाइड करता है। ये उन्होंने बिल्कुल स्कूल से एडजस्टेंट जो है ना, ये तीन चार ऐसे जो स्ट्रक्चर्स हैं बनाए हैं और सारे बड़े इंपॉर्टेंट हैं। ये बैडमिंटन कोर्ट आ गया और साथ आपको ये लाइट्स वगैरह लगी हुई सारा कुछ ना, ये बड़ा प्यारा नज़र आ रहा होगा। ये पीछे फुटबॉल ग्राउंड, ये आ गया आपका बैडमिंटन कोर्ट। इंपॉर्टेंट चीज़ है वो आ गया यार। Look at the paints of this. ये एक बास्केटबॉल कोर्ट है जिस पे भी पेंट्स पे काम हो रहा है। अब ये देखें, ये एक साइड है जिस पे तकरीबन जो डार्क ब्लू पेंट है कुछ पार्ट पे हो गया, और उसके बाद लाइट ब्लू पेंट है जो भी होना है, और ये दूसरी साइड की आ गई जहाँ पे भी पेंट का काम मतलब हो रहा है। और ये इसकी साइड पे जो ग्रिल्स हैं उनकी वेल्डिंग की जा रही है, यानी कि जो Linear Park के सराउंडिंग में जो ग्रिल्स होंगी उनकी सारों की वेल्डिंग की जा रही है ताकि इस पूरे एरिया को सेफ बनाया जा सके बच्चों के लिए। दोनों साइड पर रेजिडेंशियल प्लॉट्स होंगे। और आगे चलते हैं जी, मैं आपको चौथा ग्राउंड दिखाता हूँ। ये अच्छे साइज़ के ग्राउंड्स हैं बच्चों के लिए, यानी कि अगर आपकी फैमिलीज़ यहाँ पे रहती हों तो डेफिनेटली आपके बच्चों को शाम को जो बेसिक अमेनिटीज़ आपकी नीडेड अमेनिटीज़ हैं उनके लिए ज़रूरी है। ये आ गया छोटा सा क्रिकेट ग्राउंड, और इस क्रिकेट ग्राउंड के बिल्कुल बैक साइड पे आपको ये आपका स्मार्ट स्टेम स्कूल नज़र आ रहा है, जो कि capital smart city overseas east में इस वक्त जो है ऑपरेशनल है और उसके टीचर्स को सेक्टर सी में रिहाइश दी गई है। और यहाँ पे लोगों ने अपने ज़ाती घर भी बनाना शुरू कर दिए हैं। मैंने आपको तीन घर अभी दिखाए हैं, और इसके अलावा सेक्टर ए में काफ़ी ज़्यादा और घर बन रहे हैं। ये आपको ये जो घर नज़र आ रहा है ये प्राइवेट प्रॉपर्टी है जिस पर कंस्ट्रक्शन अभी हो रही है। फिर उसके अलावा वो उधर प्राइवेट प्रॉपर्टी पे काम लगा हुआ है। एंड इन जनरल यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा प्राइवेट काम भी हो रहा है, और जिन लोगों के जो बने बनाए जिन्होंने घर लिए थे उनको पोजेशन मिलने का तकरीबन ऑलमोस्ट टाइम हो गया है। ये सेक्टर ए और सेक्टर के के दरमियान जो Linear Park है उसका स्टेटस है फर्स्ट इशरा ऑफ रमज़ान का।